सिरोही के मेडिकल कॉलेज में प्रबंधन की लापरवाही का सनसनीखेज मामला सामने आया है। मेडिकल कॉलेज में टी बी वार्ड में भर्ती एक मरीज की तीमारदार तीमारदारी के लिए आई महिला को नींद आई और इसके बाद एक कुत्ता एक माह के मासूम बच्चे को उठा ले गया और कुत्ते ने एक साल के मासूम बच्चे को नोचकर क्षत विक्षत कर दिया है। जब मां की आंख खुली तो उसने अपने बच्चे को न पाकर अस्पताल में ढूंढना शुरू किया। इसके बाद अस्पताल में मां को अपने बच्चे का शव मिला। घटना से नाराज बी जे पी कार्यकर्ताओं ने अस्पताल प्रबंधन की लापरवाही को लेकर अस्पताल के बाहर प्रदर्शन किया। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और पूरे मामले की जांच शुरू की।
मैं स्लीपर्स का इलाज कराने के लिए आया था। मेरे पास सांस चढ़ती है। मैं कल आए थे दोपहर में, दोपहर में आए यहाँ पे आके, तो यहाँ पे मेरे घर वाले ने यहाँ पे दिन में यहाँ पे बैठे हुए थे, कुत्ते आके घूम रहे थे बहुत सारे। उसके बाद में खाना खा के हम सोने लगे। दस दस ग्यारह बजे तक तो हम कुत्ते भगा रहे थे यहाँ पे, यहीं लोगों ने सबने भगाए। उसके बाद बारह बजे तक मेरे को नींद आने लगी। तो मेरे घर वाली डिलीवरी हुई अभी महीना भर भी नहीं हुआ बराबर, तो बैठ नहीं सकती, सो नहीं सकती, काम करने वाला कोई नहीं, बिना माँ बाप के हम किराए से रहते पिंडवाड़ा में। तो फिर उसने उसको नींद आने लगी हल्की सी, तो वो भी सो गई। तो बच्चा उसके पास में सो रहा था, कुत्ते अंदर आए, उठाया और ले गया, और गर्दन वर्दन तो सब तोड़ दिया, हाथ पैर खा गए, बिल्कुल नहीं चिल्लाया।
बच्चा चिल्लाया नहीं?
उधर लेके चले गए, क्यों नींद आ गई थी कि छोटा सा था वो क्या चिल्लाएगा, यहाँ से पकड़ के तोड़ दी पहले ही गर्दन उसकी।
सिरोही हॉस्पिटल की व्यवस्था के बारे में सुर्खियाँ हमेशा बनती रहती है। व्यवस्था के नाम पे यहाँ पे कोई चीज़ नहीं है। आए दिन घटनाएं घटित होती है, लोग मर रहे हैं और पीड़ित परिवार है या पीड़ित है उनको किसी प्रकार की कोई सुविधा नहीं मिल रही है। उसका एक ताज़ा उदाहरण कल रात को यहाँ पे सिलोकिसिस का भर्ती था, उसके साथ में उसकी पत्नी और उसका बच्चा भी साथ में थे। तो हॉस्पिटल की लापरवाही की वजह से रात को यहाँ पे कुत्ते अंदर घुसे और कुत्तों ने बच्चे को उठा के उसको मार दिया, उसको चीर फाड़ करके मार दिया। और जब आवाज़ लगी तो पेशेंट बाहर दौड़ के आया और कुत्तों को भगाया। इतनी नेग्लिजेंसी, इतने बड़े हॉस्पिटल के अंदर कोई व्यवस्था नहीं है। भगवान भरोसे हॉस्पिटल चल रहा है।
रात को तीन बजे ड्यूटी पे जो चिकित्सक थे उन्होंने फ़ोन पे सूचना दी कि एक बच्चे वार्ड से मिसिंग है और एक बॉडी वहाँ बच्चे की बॉडी मिली है। तो उसके बाद यहाँ पर हॉस्पिटल आया और बच्चे की बॉडी देखी थी, मोर्चरी में रखवाई, सुबह पी एम करवाया और क्या घटना हुई उसके लिए अभी जांच के लिए कहा है। जांच और फुटेज देख के फिर आगे बता सकते हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ।
सर, बताया जा रहा है कि बच्चे की मां कह रही थी उससे कोरे कागज़ पर साइन करवाएं और बच्चे का पोस्टमार्टम करवा दिया गया उनकी माँ बाप की इजाज़त के बिना।
मेरे को जानकारी नहीं है। नहीं, वो जो पोस्टमार्टम हुआ होगा उससे पहले उनसे परमिशन ली होगी, लेकिन मेरी जानकारी में ऐसा नहीं है।